नमस्कार, मैं हूं रवि सिंह। मैं आपको लेकर आया हूं आज udhampur रठियान क्षेत्र में। udhampur से 4 किलोमीटर की दूरी पर ये क्षेत्र पड़ता है। लेकिन पहले मैं आपको ये बता दूं कि 4 दिन पहले चरी सियाल में भी एक हादसा हुआ था जिसमें एक बच्चे की जान चली गई थी बिजली की करंट लगने से। देखिए, उनके भी छत के साथ बिल्कुल लाइन जाती थी 13 केवी की और एक पोल लगा हुआ था साथ टावर, उसके साथ वो टच हुआ और लड़का छत पे था, पतंग उड़ा रहा था और उसकी मौत हो गई। भरत उसका नाम था, 13 साल उसकी उम्र थी। वैसा ही दृश्य आपको एक और दिखाना चाहूँगा मैं रठियान क्षेत्र में। पहले मैं आपको यह बता दूं कि ये देखिए मेरे पीछे ये बिजली की तारें हैं ये, और आप ये देखें कि बिजली विभाग की लापरवाही देखिए, ये लकड़ी के जो बांस रहता है डंडा, उसके साथ इन्हें रोका गया है। और अगर पानी बारिश पड़ती है तो छत पर पानी जमा होता है। तो यहाँ पर कहा जा रहा है, जिस तरह से मेरी पहले इन लोगों से बात हुई तो इन लोगों का कहना था कि यहाँ पर बच्चे शाम के समय में काफ़ी बच्चे आते हैं छत पे, उनके छत से माता काली का मंदिर भी सामने दिखाई देता है। लोग सुबह शाम पूजा के लिए भी छत पे आते हैं। लेकिन मैं फिर आपको बता दूं कि एक हादसे को और न्योता देने की बात यहाँ पे आ रही है, लेकिन पूरे के पूरे जो आसपास के लोग हैं वो भी यहाँ पर आए हुए हैं। लेकिन पहले मैं यहाँ के जो औरतें हैं मैं उनसे बात करना चाहूँगा। केह् नांऽ थुआढ़ा, नांऽ केह् ऐ?
मेरा नाम नीतू देवी है।
नीतू जी, क्या आखना चाह्न्ने कि थुआढ़े कोठे पर एह् जेह्ड़ा लग्गे दा?
मेरे छत्त उप्परै बिच सैंटर दे तार जा दी ऐ, मेन तार ऐ कि बच्चे चौबी घैंटे खेला करदे न, कोई बी शार्ट जां कोई बी हादसा होंदा ऐ, जिम्मेवार कौन ऐ? हैं, मैह्कमा ऐ जिन्नै लाई ऐ ओह् अस कुतै मचेल जात्तरा आस्तै गेदे, साढ़े आंदे तक्कर एह् कम्म करी ओड़ेआ पिच्छें। सनाओ कि इक चरी बी ते बच्चा गेआ कल परसों, ओह् कु'न जिम्मेवार ऐ? अज्ज मेरे छत्त उप्परै जा दी ऐ, कु'न जिम्मेवार ऐ? मेरे तुस लेई सकदे भाई, कोई बी मैह्कमा लेई सकदा अपने नाम दी एह् कि एह् गलत कम्म कीता कुस ने ऐ? पैह्लें उसी पकड़ो जिन्नै मेरे छत्त उप्पर एह् कम्म करियै गेआ ऐ, फ्ही बाद च पुच्छनी आं में बाकी आह्लें गी।
केह् तुस केह् अपील करना चाह्न्ने डिपार्टमेंट अग्गें?
में एह् अपील करना चाह्न्नी आं, एह् तारां इत्थां पटाइयै जान इक दो दिन बिच बस।
देखो, थुआढ़े मकान काफी पुराने बने दे न इत्थै, बड़े चिरे दे न, ते जिल्लै पुल लग्गे ते क्या तुसें इ'नें मना नहीं कीता कि रोड पर लेओ?
असें एह्, एह् इद्धरों निं ही बिल्कुल तार, साइड उप्पर ही। उ'नें बोलेआ हा, असें एप्लीकेशन बी दित्ती, उ'नें बोलेआ इक दो म्हीने दे अंदर अस खंभे आने न ते में तुसी देइयै साइड उप्पर चली जागा। अज्ज दिन तक ना खंभे लाए, अज्ज ते नया कम्म करी ओड़ेआ इ'नें जेह्ड़ा नेईं करने आह्ला कम्म ऐ।
देखिए, ये इनका घर है, ये मचेल माता के दर्शन के लिए गए हुए थे, लेकिन पीछे से डिपार्टमेंट के लोग आते हैं। मैं फिर ये दिखाना चाहूँगा अपने कैमरामैन से, फिर दिखाएं कि ये देखिए, ये लकड़ी के ये डंडे हैं ये, और इन डंडों के सहारे इन तारों को रोका गया है ऊपर। अगर ये डंडे निकलते हैं तो भी तार नीचे आएगी, बारिश पड़ती है तो छत पे पानी जमा होता है।
और तब भी ये पूरे का पूरा ये छत ये शॉर्ट हो जाएगा। और काफ़ी मोहल्ला है आगे पीछे, काफ़ी लोग रहते हैं यहाँ पे, और भी लोग हैं कुछ, मैं उनसे बात करना चाहूँगा। क्या कहना चाहेंगे आप भी इसी मोहल्ले के?
मैं जीत खजूरिया, बजरंग दल। मैं प्रशासन के से यही अपील करना चाहता हूँ कि यहाँ पे छत पे जो छोटे छोटे बच्चे आते हैं, सबसे ज़्यादा कि खेलने के लिए वो आते हैं, और यहाँ पे अधिकतर ज़्यादा जो है कि ये जो इसका जो वाइब्रेशन है, जो शार्ट है, वो नीचे तक आती है थोड़ी थोड़ी। अगर ये बांस जो, जो ये लगे हुए हैं ना, अगर ये हिल जाएंगे जिस दिन, तो ये मैं ये बोल रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि कोई ना कोई इसमें हादसा होने का मतलब चपेट में आ सकता है। मैं प्रशासन से यही अपील करना चाहता हूँ, अगर कल को कोई ऐसा हादसा हो गया तो इसका जिम्मेवार बिजली प्रशासन होगा या मतलब मैं जितने भी ये प्रशासन है इनको मैं चेतावनी देना चाहता हूँ कि अगर ऐसा हादसा पीछे भी अभी चरीसाला में भी हुआ है, अगर ऐसा हादसा हमारे इधर अठियान में भी होता है तो हम कड़ी से कड़ी इसकी कार्रवाई करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग रोड पर उतरेंगे। मैं यही चेतावनी दे, देना चाहता हूँ और कहना चाहता हूँ, जय भारत, जय।
आपने देखा कि गुस्सा इन लोगों के अंदर है। देखिए, मैंने फिर आपको पहले भी बताया था कि अभी चार दिन पहले की ये बात है, और ये यहाँ पर भी छत पर जिस तरह से ये तारें बिजली की लगी हुई हैं और कभी भी कोई बड़ा हादसा हो सकता है। जिस तरह से ये बता रहे हैं कि शाम के समय में बच्चे ज़्यादा छत पर आते हैं खेलने के लिए, लेकिन बिजली विभाग को चाहिए कि यहाँ पे नज़र दौड़ाई जाए, अधिकारी यहाँ पर आएँ और देखें, और जिस तरह से होता है जल्दी से जल्दी इन तारों को इन छत से हटाया जाए ताकि कोई दूसरा हादसा किसी दूसरे बच्चे की जान ना जाए। कैमरामैन अजय के साथ रवि सिंह, वीरा चैनल, udhampur।